नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसे आप जानते हैं कि मार्केट काफ़ी अच्छा रैली दिया है कल एग्जिट पोल के रिजल्ट्स के बाद, और जो इंडिया का जीडीपी है वो वो भी आउट हुआ है, वो भी काफ़ी फेवरेबल था, इसलिए मार्केट का सेंटीमेंट काफ़ी हाई हो गया है। तो मैं ऑलरेडी प्रेडिक्ट किया था ये लास्ट वीक को, अगर वीडियो नहीं देखे तो लास्ट वीक का वीडियो आप देख सकते हैं, वहाँ पे मैं प्रेडिक्ट किया था कि मार्केट का हाई होगा। तो ये मार्केट जो जो कारण है सब कुछ डिस्कस किया हूँ मैं पहले एक वीडियो में, कौन कौन सा स्टॉक ऊपर गया है, मार्केट का सपोर्ट लेवल क्या होने वाला है, सब कुछ डिस्कस किया हूँ, तो मैं लिंक दे दूंगा ऊपर, जाके देख सकते हैं, पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो। तो आज थोड़ा कमेंट ले लेता है कुछ। स्मृति सारथी बोले कल ग्यारह सौ का लॉस हुआ था, ये कल का नहीं है, एक चार दिन का पहले है। तो गाइस शेयर करते रहिए कितना लॉस हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ है, आप मेरे साथ शेयर करते रहिए, तो सबके लिए अच्छा हो जाएगा, सबको सबको एक आइडिया मिल जाता है सबको। दिनेश जी बोल रहे हैं सर म्यूचुअल फंड सेंट्रल का कस्टमर नंबर क्या है बताइए सर। इनका कस्टमर नंबर नहीं पता था, इसलिए मैं इनको सपोर्ट ईमेल का सपोर्ट सपोर्ट का ईमेल दे दिया था, और कैम्प्स का नंबर था वो डाल दिया हूँ यहाँ पर, जाके देख सकते हैं। प्रवीण पाटिल मौका ही मौका, <laughs> ये मार्केट का जो तहलका था जो फ्राइडे को नी, नीचे गया था, शायद फ्राइडे का ही है, हाँ। तो मैं एक पोस्ट दिया था उसमें लिख रहे हैं मौका ही मौका, ये portfolio review कर देंगे। ये आज का question of the day, Shams पूछ रहे हैं पूछ रहे हैं expense ratio के बारे में थोड़ा बताओ कब डेबिट होता है। expense ratio जो आपका एनएवी जो अपडेट होता है एवरी डे, तो वो expense ratio हर दिन कटता है, मतलब हर हर दिन वो वैल्यू एडजस्ट करके ही आता है आपके पास एनएवी। वो अलग से आपको expense ratio देना नहीं पड़ेगा, आपका जो कॉर्पस दिख रहा है वही आपका अमाउंट है, उसके ऊपर तो टैक्स लगेगा, वो बात बात का बात है, वो भी टैक्स आपको दे, देना पड़ेगा जब आप रिटर्न फाइल करेंगे। लेकिन आपके अकाउंट में जब आप रिडीम करते हैं जो आपको अमाउंट दिख रहा है वही आपके अकाउंट में आएगा, ठीक है। और जो आप expense ratio के बारे में बताएं तो expense ratio हर दिन कटता है, वो डेबिट होता है, और डेबिट होने के बाद ही एनएवी अपडेट होता है, आपका जो यूनिट का जो वैल्यू है वो अपडेट होता है सब कुछ कटने के बाद। तो गुड क्वेश्चन, बहुत लोगों का शायद इसका डाउट रहेगा कि expense ratio कब कटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आशीष का, भाई म्यूचुअल फंड में कितना पैसा होने पर एस डब्ल्यू पी आराम से सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ निकाल सकते हैं और कैपिटल भी लॉस ना हो अच्छे से। तो ये पंद्रह साल के लिए करना चाहते हैं, तो मैं लिखा था, मैं कैलकुलेट किया था बेसिकली, तो फिफ्टी टू लाख से स्टार्ट करोगे एस डब्ल्यू पी तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से चलता है, क्योंकि H D F C balanced advantage fund, I C I C I equity and debt fund जो कि काफ़ी अच्छे माने एस डब्ल्यू पी फंड्स है, उसका तो परसेंटेज सिक्सटीन सिक्स फिफ्टीन या सिक्सटीन परसेंट है, तो वही लेके मैं ले आऊँ फिफ्टी फिफ्टीन परसेंट हिसाब से पंद्रह साल तक फिफ्टी सेवन लैक्स जमा भी हो जाएगा और इनका सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पर पर महीना फॉर फिफ्टीन ईयर्स पिक भी कर सकता है, रिडीम भी कर सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जय माता दी। ये thank you से मैं इनका portfolio review किया था। गाइस मैं हर दिन एक व्यूअर का portfolio review करता हूँ अपने चैनल पे, अगर आप लोग भी review करवा, करवाना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, मैं review कर दूंगा।
एग्रेसिव। को, कोकोली दत्ता बोल रहे हैं सर मैं स्टूडेंट हूँ, S B I P S U direct plan में एक लाख का lumpsum करना, करना, अ, कर सकता हूँ एक ईयर के लिए। इस म्यूचुअल फंड में नाइन्टी परसेंट रिटर्न दिखा रहा है, एक ईयर के बाद अच्छा, अच्छा रिटर्न मिलेगा तो निकाल लूँगा, वरना नहीं रहने दूंगा। मेरा सा-, मेरा आइडिया सही है कि नहीं? आपका आइडिया एकदम गलत है। तो बेसिकली सब लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं परसेंटेज देख के, ठीक है। S B I P S U, P S U funds already over valued है, कब नीचे गिर जाए किसी को आइडिया नहीं है। एक ईयर का आपका बस टाइम होराइजन है जो कि काफ़ी रिस्की हो जाता है वैसे ही म्यूचुअल फंड में डालने के लिए, और उसके ऊपर आप बोल रहे हैं सेक्टोरल फंड में डालो और वो भी पी एस यू फंड, वो काफ़ी, काफ़ी, अ, आपका रिस्की हो जाएगा। ये मैं, मेरे ख्याल से आपको कोई इंडेक्स फंड में डाल देना चाहिए। मैं, मैं तो बोलूँगा कि म्यूचुअल फंड में डाल, डालो ही मत, ठीक है। आइदर एफडी करो या फिर डालना है तो लिक्विड फंड में डालो कि आपका पैसा थोड़ा बहुत इंक्रीज हो। अगर फिर भी आपको रिस्क लेना चाहता है तो इंडेक्स फंड में डालिए, तो सेक्टोरल मिड स्मॉल में मत जाइए, बहुत रिस्क हो जाएगा आपके लिए। अ, स्मृति सारथी बोल रहे हैं bro I have a question, अगर ट्वेंटी ईयर्स टाइम होराइजन है sip का एंड अगर कुछ इमरजेंसी के लिए सपोज कुछ प्रॉफिट बुकिंग कर, अ, करते हैं और कुछ भी, और कुछ भी वजह से कुछ अमाउंट रिडीम करना पड़े बीच में, तो ये कंपाउंडिंग के ऊपर इफेक्ट करेगा। थोड़ा सा इफेक्ट करता है लेकिन ऑन द लॉन्ग टर्म ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा आपका। अगर, अगर होता है तो ज़्यादा, तो बे-, बेसिकली ये लॉन्ग टर्म पे ऊपर ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन आइडियली म्यूचुअल फंड को रिडीम नहीं करना चाहिए। बहुत, अगर बहुत ही इमरजेंसी नहीं हो तो रिडीम नहीं करना चाहिए, ठीक है। थो-, थोड़ा बहुत इफेक्ट करता है शॉर्ट टर्म के लिए, ऑन द लॉन्ग टर्म ये सब कुछ इफेक्ट नहीं करता। पंद्रह बीस साल तक के लिए ये सब कुछ मैटर नहीं करता है ज़्यादा, और थोड़ा सा अमाउंट निकालोगे कोई दिक्कत नहीं है। तो डॉक्टर नीरव परमार बोल रहा है I am your regular viewer and big big friend because I learn so many things from you for watching your mutual fund videos. Thank you so much sir. I want to know regarding style of investment of different AMC, growth style, momentum style and value style of investment, because according to watching your videos every investor basically ये बोल रहे हैं इन, इनके पास ये सब, अ, इनके, इनके, अ, पास, इनके वाइफ के पास और इनके फादर के, मदर के पास, फादर के सारों फैमिली का portfolio दिया है। तो बेसिकली इनका कौन-कौन से फंड का कौन-कौन सा स्टाइल पे चलता है तो मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, कुछ किसी को पता है तो बता दीजिए कमेंट सेक्शन में कि कौन सा स्टाइल का। मु-, मुझे पता है क्वांट का चलता है कि V L R T technique framework follow करते हैं ये लोग। निपॉन का शायद growth investing plus value plus momentum दोनों मिला के कुछ फॉलो करता है। एच एस बी सी का भी वैसे ही कुछ हालत है। एग्जैक्टली सा, सारे फंड हाउस का कौन कौन सा है एग्जैक्टली मुझे पता नहीं, किसी को पता है तो गाइस काइंडली हेल्प कर दीजिए इनका। अ, अनिमेश सिंह बोल रहे हैं कि लाओ भाई मेरा, अच्छा ये तो portfolio review कर देंगे। जय माता दी। जिनेश बोल रहे हैं भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। काफ़ी लॉस, लॉस हुआ था उस दिन मेरा, करीबन बारह हज़ार या पंद्रह हज़ार लॉस हो गया था। तो ये बोले thank you for your wishes. Ashish बोल रहे हैं भाई मेरा साढ़े सात हज़ार का लॉस हुआ है, देखते हैं आगे कितना गिरता है मार्केट। तो मार्केट तो गिरा नहीं, उठा है, लेकिन आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ आज काफ़ी डाउन है फिर से मार्केट, तो देखते हैं कितना गिरता है आज। तो गाइस शेयर करते रहिए, आपका जो लॉस हुआ, आपका प्रॉफिट हुआ, कितना हुआ, शेयर करते रहिए। आप अंकुर उपाध्याय, आप मुंबई आ सकते हो। एक्चुअली ये मेरा गाना गाया था स्टार्टिंग में कि कितना मैं, मेरा लॉस हुआ था, इसलिए गाना गाने से स्टार्ट किया था मैं। तो मैं सोच सोचा था ये ऐसे ही बुला रहे मुझे मुंबई में, मैं लिखा था आएंगे किसी दिन, लेकिन ये बोले आपके गाने की वजह से। मतलब अनु मलिक जब इंडियन आइडल हो, होता था पहले, अभी तो मैं देखता नहीं हूँ, मैं फर्स्ट इंडियन आइडल का बात कर रहा हूँ, 2005 में शायद हुआ था। तो उसमें बोलते बोलते थे कि इंडियन आइडल में आप मुंबई आ सकते हो, आप इतना अच्छा गाना गाते हो, तो इसीलिए मुझे बोल रहे हैं। तो वेरी गुड कमेंट। शायन बोल रहा है मेरा कल फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी थ्री का लॉस हुआ था, आज मार्केट थोड़ा उठा है। एग्जैक्टली मेरा फोर्टी सेवन थाउजेंड लॉस हुआ है भाई। मैं कितना का portfolio पता नहीं मुझे, मैं लिखा भी था फोर्टी थाउजेंड वन डे का लॉस, मतलब काफ़ी हाई हाई अमाउंट का portfolio होगा इनका। अंकुर बताया बोला थैंक यू फॉर एक्सप्लेन. मैं मैं इनका कुछ review review किया था। आ, एक सेकेंड रुकिए, हाँ मैं इनका कुछ review किया था, इन, इनका क्वेश्चन, हाँ manufacturing वर्सेस infrastructure का जो फंड है इसे इसने क्वेश्चन पूछा था, तो मैं इसका review किया था। तो दिनेश जी बोल रहे हैं जय माता दी, मेरा थाउजेंड सिक्सटी वन का लॉस हुआ है कल, ये तो तीन दिन पहले का है, कल शायद आपका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा, आज के बाद तो लॉस हुआ होगा। भाई मंडे ऊपर जाएगा या नीचे आएगा, व्हाट डू यू थिंक? मुझे भगवान बना दिया है एकदम पूरा ये भाई साहब ने। हर, हर दिन पूछते रहते हैं कि क्या होगा नहीं होगा। मैं फ्राइडे को बताया था कि एग्जिट पोल के रिजल्ट के बाद मार्केट का काफ़ी हाई हो, होने वाला है मार्केट, तो वही हुआ, एग्जैक्टली वही हुआ। लेकिन मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि हम ट्यूसडे, मतलब आज जब वीडियो बना रहा हूँ, मार्केट इतना डाउन चला जाएगा फिर से, कि मार्केट का सेंटीमेंट थोड़ा डाउन है क्योंकि बीजेपी का जितना सीट विन करने का एक्सपेक्टेड था उतना शायद हो नहीं पा रहा है अभी। दिनेश जी जय माता दी, ये तो portfolio है। सर यदि आपको टाटा और bank of India small cap में किसी को चूज करना है तो कौन से में चूज करेंगे, इन दोनों में से बेस्ट रनर का? Tata any day, Tata reliable trusted AMC consistent performance है, एयूएम अच्छा है, लो expense ratio, alpha beta सारा गुड अच्छा है, तो आराम से टाटा को चूज कर सकते हैं। शायद आपके पास टाटा है भी, मुझे जितना याद आ रहा है। जय माता दी। अरे कोई लाइक नहीं किया है क्या? अरे गाइस लाइक भी कर दो। हाँ ये तो सही है कि जब वीडियो देख रहे हो आप लाइक थोड़ा कर दीजिए तो थोड़ा वीडियो का रीच पहुंच जाता है ज़्यादा। मेरा कल थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ है, good very good, market rally तो दिया है। जय माता दी। मेरा फाइव नाइन्टी वन का अच्छा लगता है देख देखने में भी कि किसी का प्रॉफिट हुआ है कितना, शेयर करते रहो। आ, ये हस्बैंड वाइफ नेक्स्ट, मैं इनका एक हस्बैंड एक एक व्यूअर का portfolio review किया था जो अपने हज अपने portfolio और अपने वाइफ का portfolio दोनों का review किया था। मैं तो हर दिन एक एक का पार्ट वन और पार्ट टू करके review किया था। तो ये बोल रहा है हस्बैंड वाइफ नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट कुछ नहीं है, बस इतना ही था। तो finance सोल्यूशन बोल रहा है मेगा रैली कमिंग सून, एकदम सही बात है, मेगा रैली आया भी है।
मंडे का मेगा रैली था, लेकिन आज का काफ़ी डाउन चला गया है। अभी देखते हैं कितना डाउन जाता है मार्केट। अभी चलते हैं portfolio की तरफ। quant midcap 92% देख सकते हैं, सारे में ही अच्छा खासा परसेंटेज दिया हुआ है, 4.5, 2.6 से 3.72, बेहतरीन है सब। तो नंबर भी काफ़ी बेहतरीन है, देख सकते हैं triple six point double nine, triple six तो डेविल्स नंबर होता है, तो जो भी है छोड़ दीजिए। तो 3613 का टोटल प्रॉफिट है। motilal oswal 56%, 2.68% ऊपर गया है, 521 का प्रॉफिट हुआ है, वन डे का टोटल प्रॉफिट है करीबन 3000। quant infrastructure फिर से 100 पार हो गया है, जो कि मैं एक्सपेक्ट करता था, कर रहा था कि ये 100 पार होगा। तो 4.53% ऊपर गया कल, काफ़ी बेहतरीन है। 964 रुपीज़ का वन डे का प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट चला गया 4200। motilal oswal निफ्टी 1.90% ऊपर गया कल, 33% का एक्सआईआर है, फोर फोर ट्वेंटी वन रुपीज़ का वन डे का प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट चला गया 2600। mahindra manulife smallcap fund 50% XIR है, 2.79% ऊपर गया कल, जो कि देख सकते काफ़ी ठीक ठाक है, मतलब काफ़ी अच्छा रैली दिया है कल। अभी मैं डर रहा हूँ कि इतना अच्छा रैली देने के बाद आज का मार्केट इससे भी ख़राब है, जितना ऊपर गया है शायद उससे भी नीचे आएगा मार्केट। अभी जितना लग रहा है मुझे, अभी तक हाफ डे ही हुआ है, तो होप करता हूँ थोड़ा मार्केट का सुधार आ जाए मार्केट में। 650 का वन डे का प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट है 3800। aditya birla psu 6.93, करीबन 7%। पहली बार देख रहा हूँ कोई मेरा mutual fund 7% एक दिन में उठा है, गजब है। 102% एक्साइडर क्रॉस कर चुका है इसका, तो 1756 का वन डे का प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट है 7000। bandhan smallcap 41% XIR, 1.83% ऊपर गया है, काफ़ी ठीक ठाक है। 620 का वन डे का प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट 4500। लास्ट में बात करते हैं quant small cap fund 2.61% ऊपर गया है, 1300 का प्रॉफिट है, तो एक्सआईआर है 62%, टोटल प्रॉफिट चला गया 8600। और हिस्ट्री का बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं 2,35,000 इन्वेस्टेड है, टोटल वैल्यू भी चला गया 2,83,000 और टोटल रिटर्न है 47,000। वन डे का बात करूँ, वन डे का सबसे ज़्यादा मेरा हाईएस्ट रिटर्न एक दिन पे यही आया है 8,200, 3% से ऊपर गया है portfolio, 56.5% मेरा एक्सआईआर है। गाइस वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, और कोई भी अपना कमेंट सेक्शन में सवाल पूछना चाहता है या फिर अपना review करवाना चाहता है डाल सकते हैं। Thank you so much for watching, have a very good day.